नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतोपून जानकारी को लेकर के आज का हमारा टोपिक है लॉंग के फायदे से रिलेटेड जहां लॉंग एक बहुत छोटा सा फूल के आकार का होता है जो लॉंग की हमारे भारतिय मसालों में मुख्य जगह है इससे खाने को नया स्वाद खुश्बू मिलती है लॉंग खाने के अलवा और शधी के रूप में भी इस्तेमाल की जाती है छोटे से छोटे एवं बड़े से बड़े रोगों को लॉंग जट से ठीक कर देती है लॉंग के स्वास्थे लाव के साथ लॉंग के तेल में इंटी ओक्सिदेंट रोग प्रतिरोधी जिवान रोगों इंटी वाइरल, इंटी सेप्टिक, विरोधी भड़कावू और एनलजेसिक गुण होते हैं आयरुवेद एवं चीनी चिके सामें लॉंग के सूखे फूल की कली पत्ति तना से तेल निकाला जाता है फिर इस तेल का प्रियोग दवाई के लिए होता है लॉंग का पाउडर इवं लॉंग का तेल ये सभी बाजार में आसानी से मिल जाते हैं इन सभी चीजों के अलग अलग फायदे होते हैं तो आईए हम आज जानते हैं कि लॉंग से क्या क्या ठीक कर सकते हैं आप सबसे पहले तो दांत दर्द को कम करने के लिए दांत दर्द में सबसे पहला आसा एवं असरदार तरीका होता है लोंग एवं उसका तेल लोंग में मौजूद तत्व दात दर्द एवं मसूरों की सुजन को कम करते हैं इसके उपयोग से जल्दी से आराम मिलता है इसके साथ ही ये इनफेक्शन को भैलने से रोकता है कोटन में थोड़ा सा लोंग का तेल लें उसे दांत में दर्द वाले अस्थान पर घीसें इसके अलावा आप दो लोंग पावडर में ओलिव ओयल मिलाकर उसे दर्द वाले अस्थान में लगाएं अगर आपके पास लोंग की पत्तियां हैं तो उसे दर्द वाले अस्थान मे दांतों के बीच दबा लें कुछ देर बाद अलग कर दें आराम मिल जाएगा अगर आपके मुख से दुरगंध हाती हो तो उसको भी दूर करने में बहद ही कारगर साबित होती है लॉंग सांस से आने वाली बद्बू को लॉंग के प्रयोग से दूर किया जा सकता है लॉंग मुख में जो बैक्टीरिया दुरगंध पैदा करते हैं उसे मार देता है ये इंफेक्शन को दूर कर मुख के हर हिस्से को स्वस्थ रखता है एक से दो लॉंग को मुख में रखकर कुछ देर चबाएं दुरगंध गायब हो जाएगी इसके अलावा आप लॉंग को पानी में उबाल कर ठंधा कर लें अब इस पानी से दिन में दो से तीन बार गरारे करें अगर आपका जी मिचला रहा हो उल्टी आने वाली हो तो इस परिशानी को दूर करने में भी लॉंग बेहधी कारगर और शदी है लॉंग की खुश्बू से जी मिचलाना एवम उल्टी की परिशानी घवराहट दूर होती है गरभाधारान के समय औरतों को सुबह उठते के साथ ही अजीब लगता है दिन में भी कई बार जी मिचलाता है लॉंग से ये परिशानी दूर होती है एक साफ रुमाल में लॉंग के तेल की कुछ एक बुंदे डालने इसे खराब लगने पर थोड़ी थोड़ी देर में सूंगते रहें इसके अलावा आप एक से दो लॉंग चबा भी सकते हैं उल्टी रोकने के लिए लॉंग पावडर में एक चमच शहद मिला कर खाएं इसके अलावा एक गिलास गुंगुने पानी में कुछ एक बुंदे लॉंग तेल की डाल कर धीरे धीरे पीएं आपको लाव होगा अगर आपको पाचन तंत्र की प्रोब्लेम है तो उसको दूर करने के लिए लॉंग का प्रियोग लॉंग में मौजूद प्रोपर्टिज पाचन सही रखने में सहायक हैं लॉंग से पेट दर्द, एसीडीटी, गैस, उल्टी, मरोड, डाइरिया की शिकायत दूर होती है आप लॉंग को खाने के बाद खा सकते हैं या फिर इसे मसाली के रूप में खाना बनाते समय उप्योग कर सकते हैं जोडूं के दर्द में लॉंग का प्रियोग लॉंग का तेल जोडूं में होने वाले दर्द को दूर करता है इसके साथ ही मसल्स के दर्द, गठिया का दर्द भी ये काम करता है इसमें कैल्शियम, उमेगा थ्री, एसीड, एवम, आइरन की अधिकता होती है जिससे इसे लगाने से हड़ियां, एवम, जोड, मजबूत होते हैं लॉंग के तेल में थोड़ा सा ओलिव ओयल मिला कर दर्द वाली जगह में मसाज करें दिन में इसे कई बार करें आपको लाब होगा लॉंग को सेक लें, इसे एक साफ कपड़े में बांध लें इस कपड़े से दर्द वाली जगह की सिकाई करें, आपको लाब होगा ये रोग प्रतिरोधक शमता को भी बढ़ाती है इसके प्रयोग से साधारन सा सर्दी जुकाम, वायरल, गले में इनफेक्शन, सास की परिशानी ठीक हो जाती है सर्दी होने पर रोज लोग वाली चाय दिन में दो से तीन बार पिएं गर्म पानी में लोग तेल की कुछ एक बुंदे डाल कर उससे भाप लें रोज दो से तीन लोग चबाएं, आपको लाब होगा आपकी रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ जाएगी अगर आपको सरदर्द ठीक करना है, यानि कि माईग्रेन, सरदी या परिशानी से होने वाले सरदर्द में लोग का प्रियोग सबसे अच्छा होता है लोग के तेल से बहुत जल्दी आराम मिल जाता है एक कपड़े या ठीशू में लोग के तेल की कुछ एक बुंदे डालने, इसे सर पर रख कर 15 मिनर तक छोड़ दें एक एक चमच सारा ले लीजिए, इसमें कुछ एक बुंदे लोग के तेल की डाल लीजिए इससे सर की मसाज करें, आपको आराम मिलेगा अगर आपका कान दर्द कर रहा है, तो कान दर्द या कान के कोई भी इंफेक्शन को लोग का तेल ठीक कर देता है बस करना के आपको कान में लोग के तेल की कुछ एक बुंदे डालनी होती है लोंग एवम तील का तेल बरावर मातरा में मिला लीजिए कोटन को तेल में भिंगोईए और इसे कान में लगाईए कुछ ही देर में दर्द ठीक हो जाएगा वनफोर्थ ओलिव ओयल लें एक चमच का वनफोर्थ आपको ओलिव ओयल लेना है इसमें लॉंग का पाउडर मिला लेना है इसे हलका गुनगुना करें और चान कर तेल की कुछ एक बुंदे कान में डालें आपके कान का दर्द ठीक हो जाएगा आपके फेस पर अगर पिंपल्स हो गए है यानि कि बहुत सारे मुहासे हो गए है तो लॉंग मुहासे पिंपल्स ब्लैक हेड दाग धब्बे दूर करता है इससे इंफेक्शन भी मिड़ जाता है एक चम्मच नारियल तेल में एक से दो बुंदे लॉंग तेल की डालें इसे क स्ट्रेस कम होता है लॉंग के तेल की कुछ एक बुंदे अपने नहाने वाले पानी में डालें आराम से कुछ देर नहाएं रिलेक्स फिल होगा आपको जब भी लॉंग का ओयल पानी में डाल कर नहाएंगे तो आप लॉंग की चाय पीकर भी स्ट्रेस को कम कर सकते हैं क्यो जरूरी है तो आईए कुछ एक नुकसानों के बारे में हम जानते हैं इससे ब्लीडिंग अधिक होती है ब्लड में सुगर का लेवल कम कर देता है ये ज्यादा खाने से विशयले तत्व शरीर में इकठे होने लगते हैं और एलर्जी होने लगती है इसलिए कभी भी लॉंग क इसलिए कभी भी बहुत ज्यादा मात्रा में आप लॉंग का प्रयोग ना करें लॉंग एवम उसके तेल के बहुत से फायदे हैं लेकिन इसके कुछ एक नुकसान भी है अधिक इस्तेमाल से यहाने आपको होती है कई तरह के अलर्जी होने लगती है आप इसे एक सिमित मात तो आप इसके फायदे उठा सकते हैं हमने जो भी बीमारियां बताइं इनको भी आप अपने आपसे दूर रख सकते हैं लॉंग की सहायदा से बस आपको इसका सही ढंग से इस्तेमाल करना होगा तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जहानकारी आप सभी के लिए लॉंग लॉंग के तेल और लॉंग के पाउडर से जुड़ी होई यानि कि इससे कैसे आप फायदा उठा सकते हैं और किन-किन बिमारियों को दूर भगा सकते हैं इससे रिलेटेड अगले अंक में मैं आ तो पूर जहानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों